दोस्तों, स्वागत है आप सभी का BSE and NSE ADDA में। इस वीडियो में हम पहले एनालिसिस करेंगे, इसके पहले इंट्राडे के तौर पर जिस स्टॉक दिया था उसके बारे में। दोस्तों, इसके पहले इंट्राडे के तौर पर मेरी तरफ से भारती एयरटेल को आपको बाय करना था। आपको इसे बाय करना था 545 पर और पहला टारगेट था पाँच का। तो जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये ओपन हुआ था पाँच सौ उनतीस पर और इसने हाई मारा था 544.70 का। तो इस तरीके से ये अपने बाय वाले पॉइंट तक को पहुंच ही नहीं पाया। तो आपको इसमें बाय करने का तो चांस नहीं मिला होगा, लेकिन आपको इसे शॉर्ट सेल करने का मौका अवश्य ही मिला होगा, क्योंकि मैंने इसे शॉर्ट सेल करने के लिए बोला था 533 पर और इसने अपना लो मारा था पाँच सौ उनतीस का। तो इस तरीके से इसने अपने सेल वाले टारगेट को बहुत ही अच्छे तरीके से अचीव किया और एक अच्छी ट्रेड साबित हुई। तो चलिए दोस्तों, अब देख लेते हैं कि आज के लिए इंट्राडे के तौर पर किस स्टॉक को चुना है मैंने। दोस्तों, आज का हमारा इंट्राडे का स्टॉक है सीएसबी बैंक, क्योंकि यह स्टॉक इस पूरे महीने भर अपने ये 340 से नीचे नहीं गिर पाया है। तो उम्मीद तो यही रहेगी कि अगर कल ये अपने इस वाले रेजिस्टेंस जोन को क्रॉस करता है, तीस सौ चालीस, तीन सौ चालीस के नीचे जाता है, तो इसमें अच्छा खासा एक नीचे की तरफ रैली देखने को मिलेगी। लेकिन हो सकता है कि कल ये फिर अपने 340 वाले पॉइंट से छूकर वापस लौट जाए। तो कल चार्ट देखिएगा और उसके हिसाब से ट्रेड डालिएगा। अगर ये अपने 340 वाले टारगेट को छूकर ऊपर लौटता है तो आप इसे बाय करिएगा 343 पर और पहला टारगेट रखिएगा 345 का और दूसरा टारगेट 350 का। लेकिन अगर कल यही गिरना शुरू होता है, यानी 340 वाले टारगेट से नीचे गिरने लगता है, जैसा कि मैंने कहा इस वाले 340 वाले इसका जो रेजिस्टेंस जोन है यहाँ से कल नीचे गिरना शुरू होता है, तो आप इसमें शॉर्ट सेल करिएगा 336 पर और पहला टारगेट 334, दूसरा टारगेट 330 का। और दोस्तों, आप स्टॉप लॉस का इस्तेमाल हमेशा करिए, मिनिमम प्रॉफिट बुक करने की आदत डालिए। ये दो रूल आप अपने दिमाग में बैठा लीजिए, इन दो रूल को कभी नहीं भूला भूलना है intraday trading करते समय। तो चलिए दोस्तों, आप सभी से कल फिर मुलाकात होगी इसी समय पर। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब अवश्य कर दें।